Hello friends, welcome to my channel Study with Shilpi. Friends, हम लोग UGC NET exam geography, PGT, TGT geography and all upcoming geography exams की तैयारी कर रहे हैं। फ्रेंड्स, आज हम geography में हिस्ट्री ऑफ Geographical Thought यानी कि भौगोलिक चिंतन के इतिहास में प्रसिद्ध ब्रिटिश भूगोलवेत्ता एडम स्मिथ के बारे में पढ़ेंगे। फ्रेंड्स, एडम स्मिथ जो कि एग्ज़ाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है और इनसे जुड़े बहुत सारे क्वेश्चन कई बार एग्ज़ाम में पूछे जा चुके हैं। तो आइए फ्रेंड्स, आज हम इनके बारे में डिटेल से पढ़ते हैं। ओके फ्रेंड्स, एडम स्मिथ जिनको d.m.Smith भी कह सकते हैं, एक ब्रिटिश भूगोलवेत्ता थे। एडम स्मिथ जिनका जन्म 1723 में और मृत्यु 1790 ईस्वी में हुई थी। एडम स्मिथ एक ब्रिटिश नीतिवेत्ता, दार्शनिक और राजनैतिक अर्थशास्त्री थे। उन्हें अर्थशास्त्र का पितामह भी कहा जाता है। आधुनिक अर्थशास्त्र के निर्माताओं में एडम स्मिथ का नाम सबसे पहले आता है। उनकी पुस्तक राष्ट्रों की संपदा, द वेल्थ ऑफ नेशंस ने 18वीं शताब्दी के इतिहासकारों एवं अर्थशास्त्रियों को बेहद प्रभावित किया। यानी फ्रेंड्स, आपको याद रखना है कि d.m.Smith जो कि एक ब्रिटिश भूगोलवेत्ता थे, जिन्हें अर्थशास्त्र का पितामह भी कहा जाता था। ये एक मोस्ट इम्पॉर्टेंट पॉइंट है कि d.m.Smith को अर्थशास्त्र का पितामह भी कहा जाता था। आधुनिक अर्थशास्त्रियों के निर्माताओं में एडम स्मिथ का नाम सबसे पहले आता है। उनकी जो पुस्तक थी राष्ट्रों की संपदा, द वेल्थ ऑफ नेशन, जो कि 18वीं शताब्दी के इतिहासकारों एवं अर्थशास्त्रियों को बेहद प्रभावित की थी। इसी के साथ फ्रेंड्स, कार्ल मार्क्स से लेकर डेविड रिकार्डो तक अनेक ख्यातिलब्ध अर्थशास्त्री, समाज विज्ञानी और राजनेता एडम स्मिथ से प्रेरणा लेते रहे हैं। यानी फ्रेंड्स, एडम स्मिथ एक बहुत ही प्रतिष्ठित अर्थशास्त्री थे। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट पॉइंट है फ्रेंड्स d.m.Smith के विचार। इन्होंने 1977 में एक पुस्तक मानव भूगोल एक कल्याणपरक उपागम प्रकाशित कराई, जिसमें बताया कि मानव कल्याण भी संभव है जब मानव समस्याओं का निराकरण किया जाए। यह विषय मानव जीवन में सुधार लाता है। क्रांतिकारी भूगोल का यही प्रमुख उद्देश्य है। यह मानव की सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक समस्याओं का निराकरण करता है। यानी फ्रेंड्स, 1977 में D.M.Smith की एक पुस्तक प्रकाशित हुई जिसका नाम था मानव भूगोल एक कल्याणपरक उपागम, जिसमें इन्होंने बताया कि मानव का कल्याण भी संभव है जब मानव की समस्याओं का निराकरण किया जाए और यह विषय मानव जीवन में सुधार लाता है। इसके साथ उन्होंने यह भी कहा कि क्रांतिकारी भूगोल का भी यही प्रमुख उद्देश्य है कि वह मानव समस्याओं का निराकरण करे और मानव जीवन में सुधार लाए या मानव कल्याण के बारे में सोचे। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट पॉइंट है फ्रेंड्स मानव जीवन की गुणवत्ता। 1973 में d.m.Smith ने geography of social wellbeing in the United State नामक पुस्तक में मानव जीवन की गुणवत्ता के निर्धारण के लिए जिन तत्वों को उपयोगी माना उनमें सेवा नियोजन, आवासीय वातावरण, स्वास्थ्य, शिक्षा, सामाजिक व्यवस्था, सामाजिक लगाव, मनोरंजन व आमोद प्रमोद के साधनों को शामिल किया। उन्होंने बताया कि यदि इन सब की उपलब्धता समाज के प्रत्येक व्यक्ति को बराबर से प्राप्त है तो मानव जीवन उच्च गुणवत्ता वाला होगा। यानी फ्रेंड्स, मानव जीवन की गुणवत्ता के संबंध में d.m.Smith ने कुछ तत्वों का निर्धारण किया था। किसमें किया था? 1973 की अपनी पुस्तक geography of social wellbeing in the United State में किया था। और इस पुस्तक में उन्होंने कहा कि मानव जीवन की गुणवत्ता के निर्धारण के लिए जो तत्व महत्वपूर्ण हैं उनमें सेवा नियोजन, आवासीय वातावरण, स्वास्थ्य, शिक्षा, सामाजिक व्यवस्था, सामाजिक लगाव, मनोरंजन व आमोद प्रमोद के साधन सम्मिलित हैं। उन्होंने कहा यदि इन सब की उपलब्धता समाज के प्रत्येक व्यक्ति को, प्रत्येक सदस्य को बराबर से प्राप्त है तो मानव जीवन उच्च गुणवत्ता वाला होगा। ये फ्रेंड्स मानव जीवन की गुणवत्ता के संबंध में d.m.Smith के विचार थे और उन्होंने मानव जीवन की गुणवत्ता के निर्धारण के लिए इन सभी तत्वों का निर्धारण किया था। ओके फ्रेंड्स, तो ये भी एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट है और इनकी book geography of social wellbeing in the United State जो कि 1973 में प्रकाशित हुई, ये भी एक मोस्ट इंपॉर्टेंट बुक है, आपको इस बुक को भी याद रखना है। नेक्स्ट पॉइंट है फ्रेंड्स, d.m.Smith से संबंधित वे महत्वपूर्ण बिंदु जो कि एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण हैं और जिनसे एग्जाम में कई बार क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं, जिनमें सबसे पहला पॉइंट है स्मिथ एक ब्रिटिश भूगोलवेत्ता थे जिनकी महत्वपूर्ण पुस्तकें निम्नांकित हैं, जिनमें सबसे पहली पुस्तक है लोक कल्याणकारी भूगोल welfare Geography उन्नीस।
लोक कल्याणकारी भूगोल welfare Geography जो कि उन्नीस सौ उन्यासी में प्रकाशित हुई। नेक्स्ट है मानव भूगोल एक कल्याणपरक उपागम जो कि 1977 ईस्वी में प्रकाशित हुई थी। नेक्स्ट है geography and social justice. Next है क्रांतिकारी भूगोल Radical Geography. नेक्स्ट है geography of social wellbeing in the United State. Friends, ये पांचों ही पुस्तकें मोस्ट इम्पॉर्टेंट है और ये कई बार एग्जाम में पूछी भी जा चुकी हैं, जिनमें लोक कल्याणकारी भूगोल welfare Geography और दूसरी है क्रांतिकारी भूगोल Radical Geography और नेक्स्ट है geography of social wellbeing in the United State. ये तीनों और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये कई बार एग्जाम में पूछे जा चुकी हैं। वैसे फ्रेंड्स d.m.Smith की ये पांचों ही पुस्तकें बहुत इंपॉर्टेंट हैं। ओके फ्रेंड्स, तो आपको इन पांचों पुस्तकों को याद रखना है। नेक्स्ट पॉइंट है कौन, क्या, कैसे, कहाँ, who gets what where how का भूगोल में अध्ययन। फ्रेंड्स, ये एक मोस्ट इम्पॉर्टेंट पॉइंट है और ये बहुत बार एग्जाम में पूछा जा चुका है कि कौन, क्या, कहाँ और कैसे का भूगोल में अध्ययन किस भूगोलवेत्ता ने किया था। तो फ्रेंड्स, आपको याद रखना है कि who gets what where how का भूगोल में अध्ययन ब्रिटिश भूगोलवेत्ता d.m.Smith ने किया था। ओके फ्रेंड्स, जब आप प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर सॉल्व करेंगे तो आपको ये क्वेश्चन कई बार मिलेगा कि कौन, क्या, कहाँ का अध्ययन भूगोल में किस भूगोलवेत्ता ने किया था। तो अब आपको याद रखना है कि d.m.Smith ने किया था। नेक्स्ट पॉइंट है, इनका मानना था कि भूगोलविद और प्रादेशिक वैज्ञानिकों के विचारों में गहरा संबंध है, जिसे आर्थिक भूगोल के सिद्धांतों द्वारा स्पष्ट किया जा सकता है। ओके फ्रेंड्स, तो ये भी एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट है, आपको इस पॉइंट को भी याद रखना है कि भूगोलविद और प्रादेशिक वैज्ञानिकों के विचारों में गहरा संबंध है, जिसे आर्थिक भूगोल के सिद्धांतों द्वारा स्पष्ट किया जा सकता है। ओके फ्रेंड्स, तो हमने d.m.Smith से संबंधित उन सभी महत्वपूर्ण बिंदुओं को और उनसे संबंधित उन सभी महत्वपूर्ण पुस्तकों को पढ़ लिया है जो कि एग्ज़ाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण थी और कई बार एग्ज़ाम में पूछी भी जा चुकी थी। तो मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching this video.